किपूद्प batch 2002 स्ब्जेक्ट है object oriented प्रोग्राविंग cómo यह लेक्टर नंबर घ्रफंद तॉपइक फ्रक्टर से रहें सी प्लस थी प्लस थी फ्य nuestro किस तरीके से यूज करते हैं कैसे रहें 1997 किश possiamo 지금은 basically आप जो structure है उसको पिछले साल जो first semester या second semester में आप इसको पढ़ चुके हैं किसी में जो structure हो किस तरीके से काम में आता है वैसा ही से इहां पर क्या होता है कि सी 1 core देने का थोड़ा चैंज होता है स्ट्रक्चरों का structure प्रेस्ट जो में तरीका है वह सेम होता है स्ट्रेक्शर होता है रिवेजन यह होता है कि आप पहले ही जानते हैники structure क्या होता है एक तरीकी कोते हैं ॕ दूसरे उता लुजिटिफञ प्रिफाइंड डेटा, नियुजर रिफाइंड डेटा, टाइप्श में हमारे जैसे इंटीजर आता है tienen डेटा, और जो जो यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स होता है। क्योंकि इनका नेम मुझे है पर ङकरते हैं और इसके अंदर दिफीर्ट-डिफेर्ट पुराने वाले वाले टाइप से उनको यूज में लेते हैं गालाता है उजय डृफाइट टाइब कंराता है इसक्रकुर जो होता है structure also used to present record records को represent करने काम में लेते हैं जैसे अगर example के में देखें कि suppose अगर हम किसी books जो library होती है उनका record रखना चाहें तो हम क्या क्या हमको क्या क्या चीज चाहिए होंगे उनका title भी होता है author भी होता है subject भी होता है book ID भी होता है हमें यह चीजे record रखनी पड़ सकती है अब इसमें अगर आप देखेंगे तो title जो होता है यह क्या होता है character में आ सकता है क्योंकि alphabetical होता है author का जो नाम है यानि किसी author का जो नाम होगा वह भी alphabetical होता है तो यह किसमे code अगर यह digits के अंदर किस तरीका हो जाएगा यह एक इंटीजर टाइप का डिटाइप हो जाएगा तो क्या हुआ यह different different data types है यह जो है एंटीजर टाइप का है तो होता है कि अगर हम एड़ यूज में ले सकता है लेकिन क्या होता है कि एक तरीके की डेटा टाइप की वैलियू हम तो डालनी नहीं हो हो इसा कूंड सा तरीका जीन लें तो इस प्रोब्लम को सौल करने का काम करता है structure solve करता है structure क्या करता है कि different different data types की values को एक साथ use कर सकता है अपने members के root में अब देखते हैं कि structure को हम C++ में किस तरीके से define करते हैं तो जैसे कि आप C में पहले भी देख चुके कि structure को define करने का तरीका अब C और C++ दोनों का बिल्कुल से मां फिर भी हम दुबारा देखते हैं कि structure को define करने के लिए हम जो होता है कि structure keyword यूज में लेता है stru ct structure keyword यूज में लेने के बाद उसके जस्ट बाद उसका structure का नाम आता है जो भी नाम structure को देना चाहिए वो उसका name हम देते हैं फिर जो ब्रेकेट्स होता है curly brackets यानि कि यह तो हमारे structure keyword हमने यूज में लिया और यह structure का टैग है यानि कि मुझे इसका नाम देना है यानि कि जो भी उसका नाम होगा structure का जो भी देना चाहिए एक साज़ड हम नाम दे सकते हैं फिर जो curly brackets से इसके अंदर इसके members आते हैं तो करना चाहिए जब curly brackets बंद हो जाता है तो यहां पर हम structure का object करते हैं उसका इसके तुरू हम आगे structure के अंदर जो members है उनको access कर सकें उसको हमें declare करना पड़ता है अब देखते हैं एक्जांपल के तुरूं देख लेते हैं किस तरीके से डिफाइन करता है वह इस पिछले वाला है कि हम पहले हम ले लेते हैं कि हमको लाइबरी के books का record रखना है तो उसके जो हमारे चार पांच जो हमने बनाए थे चार टाइटल ऑथर और सब्जेक्ट और बुक आईडी उसको हम यहां पर यूज में लेते हैं कि किस तरीके से हम तो यह हमारा ऑफ्रक्टी वर्ड हो गया हमने इसका नाम दे लिया books स्ट्रेक्टर जो हमने डैक्लेक्ड का नाम दे लिया books यह思 रिख सक्ति ऐसे क्या हो सक्तिये तो अ है तो यह चार डिफेंटर टाइब की data types हो गयो है और यह क्या कि अमने लािने नहीं हुग है जब करली देमारा ऑगया उसके बाद यह वनने बनाए है का ऑब्जेक्ट की तरहीं काम करेगा जिसके हैं अचले कर सकते तो मैं किसको जो भी structure के अंदर करें गे किस तरी क से जो वालीयों हमने असाइन करीज profit करें यह हम देखताstone और इसको काम में क्या लेते हम हैं मेंबर अइक्सेस ऑपरेटर इसको क्या करते हैं मेंबर एक्सेस करना है तो भी एक्सेस करना है यहां पर तो उसका उसके बाद डॉट लगेगा और उसके बाद क्या होगा कौन आएगा उसका जिस भी मेंबर को हमें एक्सेस करना है उस मेंबर का नाम आएगा तो क्या करते हैं we can use struct keyword to define variable of structure type जो हमने define किया था curly bracket के close होने के बाद मैं एक बार आपको वापस बताता हूं पिछले वाले साइड में यह जो हमने define किया यह curly brackets होने अगर हम यहां पर define नहीं करते हैं अगर हम इसको बाद में define करना चाहें तो हमें उसके लिए काम में लेना इस ट्रक्ट की वर और यहां पर उसके बाद हम ले सकते हैं इस ट्रक्ट जो भी हमारा नाम था बोक्स और इसके जस्ट बाद हम उसका declare कर सकते हैं बी वन बी टू इस तरीके से हम डिक्लेयर कर सकते हैं यह ठीक है हमारी करेंट स्लाइट पर तो जो भी इसका जो सबसे पहले हम आज़र juga इंक्लूड कर दी हमने राइस स्टिंड डॉत इच कर दी और स्रींक उप्रघख कर सकते हैं और कर सकते हैं अगर हम उनके कोई जो फंक्शन से अगर उनको हम वह कर सकते हैं अब हम बात करते हैं नेंशपेस हमने युज में आह응 जिए लिया स्टेड़ी है समने इस्ट्रक्चर डिक्लाएर कर तया कीवर्ड में लिया और ये भुक्स नाम से इसका ओए किया इसके क्रिशन राएंगे चारों यसके मेंबर क्लाएंगे ऩिस्टीट से चारक्टर नहीं किया फ़या नहीं लें कि इसका स्टार्टिंग कर लिए ब्रेकेट में फंक्शन का यह देखिए यहां पर हम डिकलेर कर रहें क्या कर रहें structure का variable declare कर रहे हैं पहला, struct book book 1 यानि कि एक variable हमने declare कर ले, अब हम दूसरा भी declare कर देते हैं यहाँ पर structure book, book 2 हमने दूसरा variable declare कर दिया अब हमारे यहां पर दो variable declare होगे दो variable declare होने के बाद क्या है तो हम इसको values देंगे तो पहले这个 book कई ले देंगे कि कैसे करने हमने कौन सा फंक्षन काम मिलिया इस ट्रिंग कौपी किसके अंदर बुक वन यानि कि हमने क्या हमारा जो क्या था कि स्ट्रिंग कौपी फिर से अधर के अंदर डाल देंगे तीसरे से सब्जेक के अंदर दाल देंगे और चोथा बुक वन डोट बुक आईडी हम यह इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे फिर इसका हमारा आता है दूसरे वाला जो हमने वेरियाबल बनाया तो उसमें कैसे वैल् प्रिंट करने के लिए सेम वही तरीका अंदर देखते हैं जो हमारे दूसरा वाला जो वैरियाबल बनाया तो उसकी वैल्यूच को प्रिंट करने के लिए सेम वही तरीका प्रिंट कर वाले हमने और स्क्रीन रोकने के लिए और यह हमारा प्रोग्राम फिनिश हो जाएगा अब इसके बाद जो हमारा प्रोग्राम जो हमने बनाया अगर उसका अंदर जो भी वैल्यूच हमने डाली अभी आप वह जब उसको हम कंपाइल करके रन करवाएंगे तो तो उसका आइगा वो तरिके सा आएगा वो इस तरीके का आउट पुट अएगा वकवन टाइटल लंशी प्लस परोगाम इंग और चांड मियां कि यहां प्रीजन की तरह हुआ है हमारα कि इस तरीके से काम करता है इसके मैंबर्स को हम कैसे डिकलेर करते हैं क्यों रizophren काम में लेते हैं लाइबरेडी की जो बुक से उसकी डिटेल्स को रखना है तो मैं क्या करूँगा मुझे क्या क्या चाहिए होगा टाइटल चाहिए होगा ओथर का नेम चाहिए होगा उसके आइडी चाहिए होगी तो यह सब different different type की data types हो सकते हैं क्योंकि जो नाम वगर होते हैं वो तो सेड़क्षन ऑप सेम डियृटाइप दिवेल्यू बैलीं हम यहां मुझे कआता है और टीक्लेर के जाता है पी जे पर चाहरे हैं तो यह हैं पर यहां पर रहोता है लास्ट में ही क्या कहलाथा इसका इस्टर का of variable है तो इसका अगरे से हम डिफाइन कर सकते हैं दूसरा तो यह डिफ इसको एक्सेस करने का में लेते हैं इसको की column लेने का जो होते हैं मेंने तरहीं को का लेने का तरीका यह होता है जो हमारे structure का नाम के बाद के बाद जो भी Pad ie श्रेक्षर के जिस्विंद का लिए विल्या जैए और उसको बाकी की जो next topics है हमारे C++ programming के वो हम अगले वीडियो में देखेंगे आज का जो हमारा topic है structures को कैसे यूज में लेते हैं C++ में यहीं complete होता है Thank You